हराव कोई महीं होगता इसके उपर जो ख Spa यह वी बात कर दो पहले की भी बात करहाएं अबबिक जाड़ा अघए है जब आई होप सब बढ़िया और मास्त होगे और बिंदास दियार आज की वी डियो में आपको बताऊंगा जपानमें कमाना खाना बचाना कितना होता है क्योंकि बहुत सारी लोग पूछते हैं कि यहां पे अगर हम जॉब करते हैं तो हमारा कितना मतब कि सैलरी मिलते हैं और कितना बचता है महीने का तो पूरी डिटेल में आज आपको बताऊंगा कि कितना यहां पे सैलरी है कितना यहां पे एक्सपे देती है बाद में देथी कुछ पता हुं लगता मतलब कि ओस तारिक को देती आफ तारिक को नाइट में क्रेडिट करती है और सुबह मतलब कि मिलती है तो आज है नौ तारिक करते के अंधर होता है तो पूरे डिटेल में आपको बताऊंगा तो वीडियो में बने रहे ना और चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस एंटियम में क्या होता है यहां पर होती ही इंगलिस तो यह थोड़ा सा इजी होता है चलाने में जपान महेंगा कितना है वो कैसे पता लगेगा इसके लिए हमें करने पड़ेगी शॉपिंग तो चलिए हम चलते हैं शॉपिंग करते हैं पहले तो चलिए उठाते हैं अपनी यह BMW यह हमारी BMW खड़ी इसी से जाएंगे यह अपना सुपर रिश्टोर है इसका नाम है हस्तारा इसको फ़र्ट टाइम जब मैं यह आपके देखा था मुझे लगए निपाली के जैसे नाम ऐसे ही होते हैं तो मुझे लगए नेपाली ने खोल रख खांग है यहाँ यह बनाना है यह यहाँ पर काफी महेंगे नितो ट्राइल में शस्ते मिल जाते थे और यह लेमन भी यह यहां पर 98 का है और यह है नाशपती जो बोलते है 128 की वन पीस इपल 480 के 2 पीस यह है टोमाइटो 250 के 4 पीस वेगन 198 के 3 पीस यह ग्रेप्स हो गए रहा भाई यहां पर बहुत मेंगे मिलते है यार यह इते को पालक है और यह इसे कद्धू यह नीन नीकू लैसन जीसे बोलते यह भी 190 के मिलते है 98 कुकुमबर 298 यह ब्रड 88 की यहां पर सस्ती है मैं एक जगह से और लेता हूं बहुत मैंनी मिलती है सबसे सस्ती चीज यहां पर जपान मिलती है यह वाइन वाइन वागेरा यह सस्ता है बाकिसम नहीं यह आप देखो यह राइस है यह 5 kg के 3080 के बटर अगर आवरर्वीच यह सस्ती होते हैं जो कि 2000 औ गरेरा के मिलते हैं यह मैंने ले ली यह 216 यह मिलते हैं यह मिल्क में भी काफी बराकिस होती है मट काफी एक्षबेंसी defensive 300-300 की होते हैं बंसा यह वालाइट वाला यह वाइचिक वाला मिल जाता है तो यही सस्ता होता है और यह अच्छा भी होता है 188 का है टेक्स लगाए 200 का पड़ जाएगा यह बटर जो कि मैं हमेशा खाता हूं और यह है चिकन यह सड़े 505 यह बटर यह बटर यहां पेट कोड़ रिंग जो कि इंडिया का रेट यहां का रेट से यह बटर यह यह जैपनी जैन में हो जाता है यह जैसे कि यह 500 एमल के 690 और यह ओल है यही और मैं यूज करता हूं बाकि और दूसरे भी होते है वह लोगे रहे को काफी ज़्यादे एक खाते हैं अच्छा भी होता है और इधर यह जैपनीज की काफी ज़्यादा सॉसेस हैं जो कि यह यूज करते हैं अपने फूड हो गहरा में मैं तो एक-दो ही लेकर जाता हूं जो चिल्ली सूखी वाली रेड चिल्ली और यह सुगर 280 की मिल जाती है यह नमक यह गुड़ भी रेख मुड़ा यहां पर अब जाता है और यह भी काफी जादा महें जहाँ जाता है यह ना हमे फ Dol Speaker देख के रहे हूं जहाँ लेसा लेख आए जहां पर मिल जाता है और यह वी काफी जादा महेंगे उते हैं ट्राइल जो सुपर मार्केट का मैंने एक वीडियो बना रखा है, वहाँ पर सस्ता मिल जाता है, और ये ना 100 एंड की शॉप है, सुपर मार्केट में ये एक साइड में लगी रहती है, जहां पर आप होम वगेरा के लिए अपने घर के लिए उजस वाली चीजे आप 100 एंड क अगयरा मिल जाते हैं, फेर कॉंपी और जो कि 100 एंड के हैं, बांकी कहीं से लो तो बहुत महिंगी मिलती है, ये देखो इस तरह कि ये घर की यूज के लिए अपने रोम की यूज के लिए बहुत सारा आइटम मिल जाता है, जो कि अधसी रहता है, दाइशो होते हैं, बड़े बड़े भी मिलते हैं, तो बहुत होते हैं, जैसे 298 का पीनेट्स है, और भी काफी है, काजू वेरा है, अल्मोन सा, और ये बिल कराया हमने, यहां से पैसे डाले, यहां से पैसे निकलते हैं, यह है बिल हमारा, ये जेपी पोस्ट है, ये पोस्ट आफिस भी होता ह तो अगर आप इसमें एकाउंट ओपन कराते हैं तो इसका बेनीपीट होते हैं ब्रांचस बहुत ज़्यादा होती हैं इंडिन ग्रॉसरी लेने के लिए यहां काफी ज्यादा रिश्टोडेंट है की नेपाली बांबंदेजी पाकिस्तानी open करके रखते हैं और वह रेस्टोडेंट भी होता है लिए हैं यहां काफी सारे वन फाउजन के करीब होती है और अगर आपको और किसी तरह की कोई जैसे लेनी है दाले लेनी है जैसे अरहर की दाल लेनी है मसूर की दाल लेनी है छोले लेने है राजमा लेने है या और भी कुछ लेना है तो यह दाले हो गयरा यह 400 से 600 के बीच में यह जैपनीजियन में मिल जाती है आप कुछ भी ले सक मैं इसके उपर वहारे बील होते हैं पहले की बीबात करूं और अभी की वी तो सेम तो में यहां पर पढ़ा हुगा भी इस मंद्ध का देना और गैस कभी बीलाता है 3-4000 के बीज में ठंड में थोड़ा सा बढ़ जाता है क्योंकि यहां की जो हीट होता है गरम पानी होता है जो शावर योज करते हैं यह गैस से कनेक्शन होता है इसका तो यह अगर हम जब गरम पानी हो सकता है तो जैसे कि मैं अपने रूम की बात करो तो मेरा तो काफी जादा मेंगा 45,000 मंतली यहां पर लगता है बड़ मेरी कंपनी करती मैंने आपको बताया था तो मुझे प्रॉब्लम नहीं होती है अगर मैं एवरेज की बात करो तो अगर आप एक सिम चलाते हैं तो एक सिम में अगर आप अनलिम्टेड डाटा चाहिए आपको तो आपको 4000-5000 के बीज में 6000 यहां पर मुबाइल हो गएरा कि यह तो अगर आपको और डाटा कम भी चाहिए तो 3GB-4GB कभी मिलता है बट उसका कोई फायदा नहीं क्यों होता है 3,500 की बीज में होता तो आप अनलिम्टेड डाटा लेजिए अब दूसरी चीज यह वहां पर जो सबसे ज़्यादा महेंगी वह है ट्रेबल वैसे तो आधी जिन्दगी आप साइकल पर ही निकल जाती बट फिर भी जाना पड़ता है अगर एक स्टेशन की बात करूं अगर तो मुझे टाइम नहीं मिलते हैं तो मैं जानी पाता तो कम से कम आप 3-4,000 की बीच में रखेंगे कि आपका ट्रेवलिंग भी करजा होगा एक सजेसन नहीं है अगर आप जपान आते तो आप लाइसेंस बनवा ले तो आप सकते हैं तो वह आपको बहुत ज्यादा सस्ता प अगर मैंने लेटेस्ट टिकट आया है तो दो महीने में अगर भी कटवाते तो मिनमाम वन थाजन तो लगी जाता है तो अगर मैं पूरा एक मंथ का खर्च की बात करूं कि कितना खर्चा होता है वह पूरा वन मंथ में कम से कम आपको 50,000 तो होता है 50,000 से नीचे तो आप कोई लिमिट नहीं है और हाँ एक जरूरी बात कि यह खर्चा तभी इतना आएगा जब आप खुद से खाना बनाओगे और अगर एक ताइम का अगर आप खाना खाना जाएगे रेश्टोरेटों गयर में तो मिनिमाम 800 यान लगता है इससे ऊपर भी जाता है कभी नीचे आ तो अगर 185,000 में इंडिया की इसाब से देखें तो आज की इसाब से बांगते हैं एक लाग 20,000 के आसपास कि इस टाइम पे इनकी केरेंसी बहुत जादा नीचे डाउन है 55-60,000 के बीच आप इंडिया में भेज सकते हैं तो मेन बात कि जपान महेंगा है या नहीं तो लेकिन एक बात और अगर टोकी ओ जाते हैं तो वहां पर एक्सपेंस ठोड़ा और ज्यादा हो सकता है रोम और लाइट ऑगार क्योंकि कंपनी भी अलग अलग होते है तो वह थोड़ा सा और इक्सपेंस हो सकता है अगर इंडिया में 20,000 की जॉब करते हैं अगर 20,000 में परच दिया एक लाख आप कमान लेजे खर्च हो गया उसे वैसे कमी खर्च होता है ज्यादा खर्च नहीं होगा तो आपके एक लाख में 50-60,000 होता है तो आपको 60-50,000 के बीच में आप इंडिया पैसे भेश सकते हैं आप ये सेव कर सकते हैं तो ये रहा मतलब कि जपान इतन तो अगर महेंगा यह कोईड़ों देख सकते हैं इस वीडियो में अपनी सेल्डि स्लिप दिखाई हैं तो वहां पर पर मेरी सेल्डि को आप जान सकते हैं तो आई होप यह वीडियो आपको पसंद आए होगा इस वीडियो मियाही तक मिलते किसी और वीडियो में अगर आपको कोई कुछ्चन है कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टा के तुरू है या इस वीडियो के कमेंट में पूस सकते हैं मैं आपको 100% रिप्लाई करूँग तो मिलते किसी और वीडियो में तब तक लिए बाई बाई सायो नारा टेक क्यार जाए हिन